यार मुझे email लिखना है, कैसे लिखूं? टू Subject कैसे शुरुआत करूं यार?
मैं हूं ना यार, इस वीडियो में हम यही तो सीखने वाले हैं कि स्टार्ट टू एंड email कैसे लिखते हैं, लेकिन उससे पहले हम सीखेंगे email से जुड़े कुछ vocabulary words. Also video start करने से पहले याद है ना, हर वीडियो के एंड में डिस्क्रिप्शन से आपको पीडीएफ डाउनलोड करना है, अपने फेवरेट वर्ड से सेंटेंस बनाना है और जो सबसे ज़्यादा क्विज के आंसर्स देगा और सारे वर्ड्स कवर करेगा उसको मिलेगा ट्वेंटी थाउजेंड का एक सरप्राइज गिफ्ट। चलो शुरू करते हैं। सबसे पहला वर्ड है इनबॉक्स। इनबॉक्स वो जगह है email की जहां पे आपके सारे मैसेजेस आते हैं। एग्जाम्पल देख लेते हैं। I have a lot of unread messages in my inbox. मेरे इनबॉक्स में बहुत सारे अनरेड मैसेजेस हैं। अनरेड मैसेजेस वो मैसेजेस होते हैं जिन्हें आपने अभी तक पढ़ा नहीं है। नेक्स्ट वर्ड है sent items. Sent items email का वो पार्ट है जहां पे वो मैसेजेस रहते हैं जो आपने किसी और को भेजे होते हैं। और सेंटेंस है I checked my sent items and the email was delivered successfully. मैंने अपना सेंट आइटम्स चेक किया और देखा कि email जो है वो डिलीवर हो चुका था। नेक्स्ट वर्ड है ड्राफ्ट। ड्राफ्ट emails का वो जगह होती है जहां पे आपने कोई मैसेज सेव किया होता है। सपोज आप कोई email लिख रहे हो और इस बीच में ही आपको कोई दूसरा काम आ जाता है, तो वो जब आप मैसेज क्लोज करोगे, वो email क्लोज करोगे तो वो चला जाएगा ड्राफ्ट के बॉक्स में। चलो अब सेंटेंस देख लेते हैं। I save the email as draft so that I can finish it later. मैंने email को ड्राफ्ट में सेव कर दिया ताकि मैं उसे बाद में कंप्लीट कर सकूं। नेक्स्ट वर्ड है subject line. Subject line email का वो हिस्सा होती है जहां पे आप email में क्या बताने वाले हो उसे शॉर्ट में लिखते हो। For example, please ensure that the subject line is clear and concise. हमें हमेशा ये ध्यान रखना है कि जो Subject line है वो शॉर्ट हो, छोटा हो और काफ़ी क्लियरली अपना मैसेज दे रहा हो। नेक्स्ट वर्ड है सैल्यूटेशन। सैल्यूटेशन का मतलब होता है शुभकामनाएं। सैल्यूटेशन हम email लिखने के सबसे पहले देते हैं, सबसे ऊपर में देते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपने कई सारे email में देखा होगा ग्रीटिंग्स ऑफ द डे लिखा होता है, विच मीन्स कि वो आपको दिन की शुभकामनाएं दे रहे हैं। इस तरह से हम एक फॉर्मल email स्टार्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट है ओपनिंग पैराग्राफ। ओपनिंग पैराग्राफ एक email का वो पार्ट होती है जहां पे आप email में क्या बताने वाले हो, इस email का क्या मुद्दा है वो लिखते हो। For example, the opening paragraph should introduce the main topic. Opening paragraph जो email का होता है उसमें हमें ये बताना होता है कि मेन email किस बारे में है। नेक्स्ट है body of the email. Body of the email second paragraph आता है जहां पे आप email में क्या बताने वाले हो वो सारी चीजें डिस्क्राइब करके लिखते हो। For example, provide all the necessary details in the body of the email. जो भी जरूरी जानकारी है, डिटेल है, वो आप बॉडी ऑफ द email में लिखोगे, यानी सेकेंड पैराग्राफ में लिखोगे।
एंड क्लोजिंग पैराग्राफ है लास्ट पैराग्राफ जहां पे आप email को क्लोज करते हो, बंद करते हो। For example, conclude your email with a clear closing paragraph. आपका जो email का क्लोजिंग होना चाहिए वो बहुत ही क्लियर एंड शॉर्ट होना चाहिए। नेक्स्ट वर्ड है अटैचमेंट। अटैचमेंट email का वो हिस्सा होती है जहां पे आप फाइल्स को अटैच करते हो email के थ्रू। सेंटेंस है I have included a report as an attachment. इस email में मैंने एक रिपोर्ट अटैच किया है एक फाइल के जरिए as an attachment. Next word है सिग्नेचर। ऑफ कोर्स आप लिख के तो email में साइन नहीं कर सकते, बट email का एक अलग ही फॉर्मेट है साइन करने का। वो कैसा है? वो इस तरह का है। सेंटेंस देख लेते हैं। Please add your signature at the end of the email. आपको ये भी ध्यान रखना है कि email के एंड में ही आपको सिग्नेचर ऐड करना है, ऊपर नीचे दाएं बाएं और कहीं नहीं, email के एंड में। नेक्स्ट वर्ड है रिप्लाई, जो कि बहुत सिंपल है। रिप्लाई का मतलब होता है किसी का जवाब देना। email में रिप्लाई का यूज हम करते हैं किसी के email को रिप्लाई करने के लिए। For example, I look forward to your prompt reply. मैं जल्दी से जल्दी आशा करता हूं कि आप रिप्लाई करेंगे, आप जवाब देंगे। नेक्स्ट, फॉरवर्ड। फॉरवर्ड का मतलब है किसी चीज को आगे बढ़ाना। email में फॉरवर्ड का मतलब होता है emails को आगे बढ़ाना, किसी और को भेजना। For example, I will forward your email to the concern department. मैं आपका email कंसर्न डिपार्टमेंट जिसके लिए ये email है या जो इस पे एक्शन ले सकता है उस डिपार्टमेंट को भेज दूंगा। अगला वर्ड है रेसिपिएंट। रेसिपिएंट का मतलब है वो इंसान जो आपके email को रिसीव कर रहा है, ले रहा है। For example, please address the email to the correct recipient. ये email करेक्ट पर्सन, सही पर्सन को भेजो। नेक्स्ट वर्ड है सीसी, जो email में बहुत कॉमन है लेकिन कई सारे लोग इसका फुल फॉर्म नहीं जानते। इसका फुल फॉर्म है carbon copy. For example, I will CC you in the email. मैं तुम्हें ये सीसी करके भेज दूंगा। सीसी हम उस टाइम पे यूज करते हैं जब हमें email जिसको भेज रहे हैं उसके साथ साथ किसी और को भी ये बताना होता है कि आप भी ये email पढ़ लो, आप भी ये email देख लो। अगला वर्ड है बीसीसी। अगेन इसका फुल फॉर्म है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। बीसीसी का यूज हम तब करते हैं जब हमें किसी और को नहीं दिखाना होता कि कोई थर्ड पर्सन भी है जो ये email देख सकता है। BCC, blind carbon copy. For example, I will BCC the team so that they are aware of it. मैं अपनी टीम को बीसीसी में रख दूंगा ताकि उनको इस बारे में पता हो। जो भी टीम या जो भी मेंबर बीसीसी के अंडर होता है, बाकी जो email के रेसिपिएंट होते हैं उन्हें पता नहीं होता कि बीसीसी के अंडर जो रेसिपिएंट है वो भी इस email को देख सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड है एक्नॉलेजमेंट। लिटरल Hindi मीनिंग है मान्यता। एक्नॉलेजमेंट का यूज हम तब करते हैं जब हमने किसी के email को रिसीव कर लिया है और उस पर रेस्पॉन्ड किया है। सेंटेंस है thank you for your prompt acknowledgement of my email. Suppose आपने तुरंत तुरंत किसी को email भेजा, और तुरंत ही उसका रिप्लाई भी आ गया, तो आप उसे थैंक यू कह सकते हो कि थैंक यू, आपने तुरंत ही मेरे email पे रिस्पॉन्ड किया। नेक्स्ट वर्ड है अटैचमेंट रिमाइंडर। सपोज आपने किसी को email भेजा है कुछ अटैचमेंट डाल के और वो उस अटैचमेंट को देखना भूल गया, तब आप उसे अटैचमेंट रिमाइंडर भेज सकते हो। सेंटेंस है this is a gentle reminder for the attachment. मैं आपको रिमाइंड करवाना चाहता हूं कि इस email के साथ एक अटैचमेंट भी है जिसे आपको चेक करना है। नेक्स्ट वर्ड है पोलाइट रिक्वेस्ट। emails जब भी हम जनरली लिखते हैं तो हमें ये याद रखना है कि हमें अपनी लैंग्वेज को बहुत ही पोलाइट, विनम्र रखना है। पोलाइट रिक्वेस्ट लिखने का सबसे प्यारा वर्ड है kindly. For example, I kindly request you to review the attached document. मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ बहुत ही पोलाइटली कि आप डॉक्यूमेंट को जो अटैच्ड है इस email से उसे रिव्यू करें, उसे देखें। नेक्स्ट वर्ड है प्रोफेशनल टोन। जब भी हम email लिखते हैं हमें ये ध्यान रखना है कि हमारा जो टोन है वो बहुत ही प्रोफेशनल, फॉर्मल और पोलाइट हो। For example, you have to maintain a professional tone throughout the email. जैसे मैंने बताया कि थ्रू आउट द email जब भी हम लिखते हैं हमारा टोन बहुत ही प्रोफेशनल होना चाहिए। Next, clear and concise. Email हमेशा बहुत ही क्लियर होना चाहिए और शॉर्ट होना चाहिए। For example, it's important to keep your email clear and concise. ये बहुत ज़रूरी है कि आपका जो email हो वो साफ हो और बहुत ही शॉर्ट हो। Next, prompt response. Prompt response का सिंपल मीनिंग है जब आपको रिप्लाई जल्दी से जल्दी आ जाता है। For example, thank you for your prompt response on my inquiry. मेरी इंक्वायरी पे जल्दी से रेस्पॉन्ड करने के लिए थैंक यू। नेक्स्ट वर्ड है फॉलो अप email. मान लो आप किसी बात पे डिस्कशन कर रहे हो और उस मीटिंग से या उस डिस्कशन से रिलेटेड आपको एक email लिखना है या किसी email पे आपको दोबारा पूछना है, उसे हम कहते हैं follow up email. For example, I will send a follow up email after this meeting. इस मीटिंग के बाद मैं एक फॉलो अप email भेजूंगी। नेक्स्ट, पोलाइट क्लोजिंग। जो हमारा क्लोजिंग होना चाहिए email का वो भी बहुत ही पोलाइट एंड काइंड होना चाहिए। For example, you have to end your email with a polite closing statement. आपका जो क्लोजिंग स्टेटमेंट होना चाहिए, email का एंड होना चाहिए, वो भी बहुत पोलाइट होना चाहिए। नेक्स्ट, रिक्वेस्ट फॉर फीडबैक। मान लो आपने किसी को email लिखा है और आपको उसका रिस्पॉन्स चाहिए या उसका सजेशन चाहिए, तो उसके लिए आप इस तरह से सेंटेंस लिख सकते हो। I would appreciate your feedback on the proposal. जो मैंने प्रपोजल email आपको लिखी है, अगर आप उस पर फीडबैक देंगे, अपने व्यूज देंगे तो मुझे अच्छा लगेगा, या I would appreciate. Next, acknowledgement of receipt. कई बार जब हम किसी email को भेजते हैं और उसमें रिसीट अटैच होती है तो हमें सामने वाले को इंश्योर करके याद दिलाना होता है कि आप इसे एक्नॉलेज करिए, और इस email के साथ हमें ये फ्रेज अटैच करना चाहिए, please acknowledge the receipt of this email. इस email के रिसीट को प्लीज एक्नॉलेज करिए। नेक्स्ट वर्ड है ग्रैटिट्यूड, आभार। For example, I express my deepest gratitude for your support. जब भी हम कोई email लिखते हैं जहां हमें सामने वाले को थैंक यू बोलना होता है उनके सपोर्ट के लिए, तो आप इस सेंटेंस का यूज कर सकते हैं। क्लोजर। क्लोजर का मतलब है किसी भी email को समाप्त करना, खत्म करना।
And again the closure of the email should be professional and polite. Next, request for meeting. अगर आपको किसी से मीटिंग के लिए रिक्वेस्ट करनी है तो आप इस फ्रेज का यूज कर सकते हैं। I am writing to request a meeting with you. मैं email आपको इसलिए लिख रही हूँ क्योंकि मुझे आपके साथ एक मीटिंग करनी है। And lastly complimentary close. Complimentary close है अगेन शुभकामनाएं। हम email स्टार्ट करते हैं शुभकामनाओं से, सैल्यूटेशन से, और एंड भी करते हैं शुभकामनाओं से। और कॉम्प्लीमेंट्री क्लोजिंग के लिए आप दो वर्ड्स का यूज कर सकते हो, sincerely and regards. Next word है इंक्वायरी, यानी कि पूछताछ। मान लो आपको किसी का कोई प्रोडक्ट या सर्विसेज बहुत अच्छी लगी तो आप उसे email लिखकर उनके प्रोडक्ट और सर्विसेज के बारे में पूछताछ कर सकते हो। कैसे? इस फ्रेज से, I am writing to make an inquiry about your services. मैं ये email लिख रही हूँ आपके सर्विसेज के बारे में पूछताछ करने के लिए। एंड लास्टली अर्जेंट। अगर आपने किसी email के अंदर अर्जेंट लिख दिया तो वो email तो खुलनी ही खुलनी है। फ्रेज आप कौन सा यूज करोगे? ये, this email is of an urgent nature and requires immediate action. ये email बहुत ही ज़्यादा अर्जेंट है और इस पे एक्शन लेना भी तुरंत है। तो दोस्तों ये वो वर्ड्स हैं जो हम कॉमनली emails में यूज़ करते हैं। अब अगली वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगी कि एक professional email लिखते कैसे हैं। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड। और जाने से पहले याद है ना, डिस्क्रिप्शन से पीडीएफ डाउनलोड करना है। इस वीडियो में सिखाए हुए किसी भी एक वर्ड से एक सेंटेंस कमेंट्स में बनाना है।